हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का हमारे YouTube channel HSC tips में स्वागत। दोस्तों,
आज के वीडियो में हम आपसे बात करेंगे Lifting Components के बारे में और उसका क्या यूज होता है ये भी जानेंगे।
जिसमें कि हम जानेंगे Chain_pulley_block क्या होता है, Chain_puller क्या होता है, स्लिंग क्या होता है, जिसमें कि हम जानेंगे वेब स्लिंग क्या है, वायर रोप स्लिंग क्या है, चेन स्लिंग क्या है। स्टेप बाय स्टेप हम एक एक चीज़ को कवर करेंगे। Then after हम आपसे बात करेंगे Shackle के बारे में, जिसमें कि हम आपको D_Shackle और Bow_Shackle दोनों के बारे में बात करेंगे। Then फिर हम आपसे बात करेंगे Pad_eye के बारे में कि ये क्या होता है। फिर बात करेंगे केबल क्लिप के बारे में। Then after हम आपसे बात करेंगे Link, Ring और Swivel के बारे में कि ये सब क्या है।
आपसे बात करेंगे प्लेट क्लैंप लिफ्टर के बारे में कि ये क्या होता है, इसका कहाँ पे यूज होता है। Then after हम आपसे बात करेंगे बीम क्लैंप लिफ्टर के बारे में कि ये क्या है। फिर हम आपसे बात करेंगे Eye_bolt के बारे में। Then after हम आपसे बात करेंगे Eye_to_eye_turnbuckle के बारे में। एंड then after एक और होता है आपका J_to_J_turnbuckle, इसके बारे में भी बात करेंगे। तो आज के वीडियो में हम ये सारा टॉपिक कवर करने वाले हैं, तो बने रहिए हमारे साथ वीडियो के आखिरी तक। तो आइए वीडियो को सीधे स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले बात करेंगे Chain_pulley_block क्या है।
Chain_pulley_block एक प्रकार का Lifting Components होता है जिसका उपयोग किसी मटेरियल को वर्टिकल दिशा में उठाने हेतु यूज किया जाता है। जैसा कि आप Image में देख रहे हैं, यह एक Chain_pulley_block है। ये डिफरेंट प्रकार के होते हैं, मतलब कि इनकी कैपेसिटी डिफरेंट डिफरेंट प्रकार की होती है, जैसे कि 1 ton, 2 ton, 3 ton, 5 ton, 10 ton etcetera. जैसा कि आप देखिए हमारा ये रिगर स्टोर, ये सारा जो है Chain_pulley_block है। Chain_pulley_block को मैनुअली ऑपरेट करना होता है। इसमें दो चैन होते हैं, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं कि कैसे एक व्यक्ति इस चैन को खींच रहा है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि जब हम एक चेन को खींचते हैं तो जो दूसरा चेन होता है जो कि मटेरियल से बंधा होता है वो जो होता है अपना मोशन में आता है, that means वो ऊपर नीचे होता है। तो जब भी हमको जिस पोजीशन में उसको लेना होता है अपने मटेरियल को, उस हिसाब से हम जो दूसरा वाला जो स्लिंग देख रहे हैं आप, इसको खींचना होता है। ओके, तो ये Chain_pulley_block है। अब हम बात करेंगे Chain_puller के बारे में। तो जैसा कि आप Image में देख रहे हैं, यह एक Chain_puller है। इसका उपयोग किसी मटेरियल को उठाने हेतु यूज किया जाता है। जैसा कि हमने पीछे अभी देखा था, जो हमारा Chain_pulley_block होता है वो केवल वर्टिकल दिशा में उसका यूज किया जाता है किसी मटेरियल को उठाने हेतु, जबकि जो Chain_puller होता है इसका उपयोग हम किसी मटेरियल को खींचने हेतु या फिर उठाने हेतु यूज करते हैं। इसमें क्या होता है, इसका जो पोजीशन होता है हॉरिजॉन्टल भी हो सकता है, वर्टिकल भी हो सकता है, या फिर हम इसका उपयोग किसी भी एंगल के लिए कर सकते हैं।
तो जैसा कि आप Image में देख रहे हैं, इसमें देखिए यह एक हैंडल होता है। इसके द्वारा हम क्या करते हैं कि जब हम इसको ऑपरेट करते हैं, यानी कि जब हम इसको ऊपर नीचे करते हैं तो ये जो चेन होता है ना, ये भी अप डाउन होता है, ठीक है। तो इसमें एक लॉकर होता है, एक ही चेन होता है, ठीक है। इसमें एक लॉक होता है, जब हम इसको ऑन करेंगे तो ये ऊपर की तरफ खींचेगा, जब हम इसको ऑफ करेंगे यानी इस दिशा में करेंगे तब जाके ये नीचे की तरफ ये निकलता है, यानी कि बाहर की तरफ निकलता है। तो इस प्रकार से इसको हम मैनुअली ऑपरेट करते हैं और हम अपने सामान को एडजस्ट कर सकते हैं।
अब हम बात करेंगे सीलिंग के बारे में। तो देखिए सीलिंग तीन प्रकार के होते हैं, web sling, wire sling and chain sling. तो सबसे पहले देखते हैं वेब सीलिंग को। वेब सीलिंग क्या होता है? एक प्रकार का एक सीलिंग होता है जिसका उपयोग किसी मटेरियल को उठाने हेतु यूज किया जाता है। जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं, यह एक वेब सीलिंग है। इसमें भी डिफरेंट डिफरेंट प्रकार के आते हैं। इसके कलर कोडिंग के हिसाब से हम लोग इसको आइडेंटिफाई करते हैं कि ये कितने टन का है, ठीक है। और इसमें एक लाइनिंग भी होता है, उसके थ्रू भी आइडेंटिफाई किया जाता है कि इसका सेफ वर्किंग लोड कितना है। ऑलरेडी मैंने सीलिंग से रिलेटेड इसका एक वीडियो बनाया है जिसमें मैंने ये भी बताया है कि अगर हम किसी मटेरियल को उठा रहे हैं तो उसका क्या सेफ वर्किंग लोड हमारे सीलिंग पे आएगा, क्या इफेक्ट पड़ेगा, किस अगर पोजीशन में हम उठा रहे हैं तो क्या-क्या इफेक्ट पड़ता है, ये सारा उस वीडियो में कवर किया हुआ। तो इसलिए मैं यहाँ पे आपको ज़्यादा समय नहीं लूँगा। नेक्स्ट देखिए, तो ये वेब सीलिंग का काम क्या होता है, किसी मटेरियल को उठाने के लिए। ओके, इसमें ये इस चीज़ को इंश्योर किया जाता है जो इसका सेफ वर्किंग लोड होता है या फिर जो इसकी जो कैपेसिटी होती है मटेरियल के, इन दोनों के बीच में सेम वही क्राइटेरिया को फॉलो अप करना होता है, ठीक है। जो मटेरियल है उससे ज़्यादा का ही आपका जो सीलिंग है यूज करना चाहिए, यानी जो वेब सीलिंग है। ओके, नेक्स्ट आपका है वायर रोप सीलिंग। तो वायर रोप सीलिंग क्या होता है कि एक प्रकार का ये वायर्स को जोड़ जोड़ के एक सीलिंग का निर्माण किया जाता है जिसमें छोटे छोटे पतले पतले वायर होते हैं। इस पे भी मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया उसमें तो ये भी बताया कि आपका एक एक पार्ट कैसे कैसे जोड़ते हैं, उसमें मशीन भी आपको दिखाया है कि कैसे वायर रोप सीलिंग बनता है। देन आफ्टर इसका जो सेफ वर्किंग लोड जो होता है कैसे कैलकुलेट करते हैं, पिछले वीडियो में मैंने बताया है।
तो ये वायर रोप स्लिंग भी डिफरेंट डिफरेंट प्रकार के आते हैं। तो इसका जो सेफ वर्किंग लोड होता है एट डी स्क्वायर के फार्मूला से निकाला जाता है, जहाँ की डी इसका डायमीटर होता है।
अब हम बात करेंगे चेन सीलिंग के बारे में। चेन सीलिंग क्या होता है कि एक छोटा छोटा Link को जोड़ जोड़ के एक चेन का निर्माण किया जाता है और इसी के द्वारा किसी मटेरियल को उठाने के लिए इसका यूज किया जाता है, तो इसी को चेन सीलिंग बोलते हैं। जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं, यह एक चेन सीलिंग है। तो जब भी हमको चेन सीलिंग का उपयोग करना होता है तो इसमें बहुत सारे सिचुएशन को हमको देखना होता है कि हमारा जो चेन का जो Link है कहीं से डैमेज नहीं है, क्रैक तो नहीं है, या फिर कभी-कभी क्या होता है कि हम कंटिन्यू किसी मटेरियल को उठाते हैं ना तो उसमें स्ट्रेस आ जाता है, तो कहीं पे क्या होता है कहीं पतला हो जाता है, कहीं मोटा हो जाता है, तनाव आ जाता है। या फिर ये भी होता है कि जब हम किसी मटेरियल को क्या करते हैं उठाते हैं तो उसका एक
इफेक्ट पड़ता है हमारे सीलिंग पे। जैसे क्या होगा कि थोड़ा थोड़ा साइड साइड से वो क्या होगा कि कटना चालू होगा, यानी कि उसमें क्या होगा प्रेस होते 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 वो धीरे धीरे उसको ही काटेगा, ठीक है। तो इसमें इस प्रकार के बहुत सारे इफेक्ट देखे जाते हैं, ठीक है। तो ये होता है आपका चेन सीलिंग। देखिए चेन सीलिंग का भी सेफ वर्किंग लोड अगर आपको निकालना है तो इस पर मैंने ऑलरेडी एक दूसरा वीडियो भी बना रखा है। इन सारे वीडियो का Link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से जाके इसको देख सकते हैं।
एक एक पार्ट आपको समझ में आ जाएगा, मैं रियल बोलता हूँ दोस्त।
अब हम बात करेंगे साइकिल के बारे में। तो देखिए साइकिल दो प्रकार के होते हैं, D Shackle and bow shackle. इस पे ऑलरेडी मैंने इस पे भी एक वीडियो बनाया है जिसके बारे में पूरा अंदर डिफाइन किया हुआ है डीपली में। तो यहाँ पे हम जानेंगे देखिए डी साइकिल और बो साइकिल क्या है और इसका क्या यूज होता है। तो जो डी साइकिल या बो साइकिल होता है, इन दोनों का उपयोग किसी मटेरियल को उठाने हेतु Lifting Components के रूप में यूज किया जाता है। जैसा कि जब हम किसी मटेरियल को उठाना होता है और वहाँ पर हम डायरेक्ट किसी सीलिंग का उपयोग नहीं कर सकते हैं, अर्थात कि डायरेक्ट हम मटेरियल से नहीं बांध सकते हैं किसी सीलिंग को, या फिर बांधने से हमारा जो सीलिंग होगा डैमेज हो सकता है, तो वहाँ पे डी साइकिल या बो साइकिल का उपयोग किया जाता है।
तो इस प्रकार से हम डी साइकिल या बो साइकिल का उपयोग करके अपने किसी मटेरियल का हैंडलिंग सेफली करते हैं।
तो देखिए इसके बाद एक आता है Pad_eye. Pad_eye क्या होता है कि कभी-कभी हम किसी मटेरियल को उठाते हैं ना, तो वहाँ पे भी ऐसा कुछ पॉइंट नहीं होता है कि हम किसी मटेरियल को ईजिली उठा सके, तो वहाँ पे Pad_eye का उपयोग करके किसी मटेरियल को उठाने हेतु यूज किया जाता है। जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं, या एक Pad_eye है, तो इसका उपयोग किसी मटेरियल को उठाने हेतु यूज किया जाता है। दोस्तों Pad_eye के बारे में भी मैंने एक ऑलरेडी वीडियो बना चुका है कि Pad_eye कैसे बनता है, इसके बनाने के लिए हमको क्या-क्या देखना होता है, कितना थिकनेस है तो कितना सेफ वर्किंग लोड होता है, ये सारा क्राइटेरिया हमने ऑलरेडी मेंशन कर रखा है। और उसमें ये भी बताया कि अगर हमको किसी मेटल को उठाने का है तो कितने टन का Pad_eye का उपयोग करना होता है, बहुत ही क्लियर समझाया है। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको जरूर मिलेगा, तो आप वहां से देख सकते हैं। Then next देखिए,
अब हम बात करेंगे केबल क्लिप के बारे में। तो जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं, इसको केबल क्लिप बोला जाता है। इसमें क्या होता है कि जो हमारा वायर स्लिंग होता है उसको जोड़ने के लिए इसका उपयोग करते हैं। क्या होता है कि कहीं कहीं पे हम क्रिम्प या फिर इसको पेरोल भी बोला जाता है। इसमें देखिए इमेज में इसको पेरोल या फिर क्रिम्प बोला जाता है। ये अगर कहीं पे नहीं होता है तो वहाँ पे हम केबल क्लिप का उपयोग करके हम अपने मेटल को उठाते हैं। तो इसमें भी कुछ सिचुएशन को देखना होता है, जैसे कि जो हमारा ये केबल क्लिप है ना, एक वायर स्लिंग को जोड़ने के लिए मिनिमम थ्री केबल क्लिप का उपयोग किया जाता है। और इसमें भी ये जो तीनों होता है ना, एक ही डायरेक्शन में होना चाहिए, डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन में नहीं होना चाहिए। जैसा कि आप इस इमेज में देख के इसको कंफर्म कर सकते हैं, ठीक है।
एक होता है Link, देन होता है Ring एंड Swivel. जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं, यह Link है, इसको Ring बोला जाता है और इसको Swivel बोला जाता है। तीनों का काम एक ही होता है। तो ये जो Link होता है क्या करता है, जब हम किसी मटेरियल को उठाते हैं ना, जैसे कभी-कभी क्या होता है कि देखिए यहाँ पे इमेज में ये हमारा क्रेन का डायरेक्ट जो हुक है, हुक में हमने क्या लगा रखा है, Link लगा रखा है, ठीक है। यहाँ पे कभी-कभी हम लोग Ring भी यूज करते हैं, ठीक है, राउंड शेप का Ring है। और ये जो आपका Link में हम क्या करते हैं, सीलिंग को फंसाते हैं कभी-कभी, जैसे ब्रिडल टाइप का अगर आपको लिफ्टिंग करना होता है, ठीक है, तो वहाँ पे हम क्या लगाएंगे, इस Link को लगा के चारों दिशाओं से हमारा जो सीलिंग होगा चारों दिशाओं में जाएगा। Then after हम अपने किसी मटेरियल को वहाँ पे डी साइकिल या बो साइकिल के द्वारा लॉक करके फिर हम लिफ्टिंग करते हैं। जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं, इस प्रकार के लिफ्टिंग को ब्रिडल टाइप लिफ्टिंग बोला जाता है। तो इसमें क्या होता है ना, एक जो हमारा जो सीलिंग है ना, इस पर 75% इफेक्ट पड़ जाता है, यानी जो उसका सेफ वर्किंग लोड होगा ना, उसका केवल 75% ही इस पे सीलिंग का मतलब हमको लोड देने का है। तो इस प्रकार के लिफ्टिंग को ब्रिडल टाइप लिफ्टिंग बोलते हैं। और ये जो मटेरियल जो यूज किया गया है यहाँ पे, इसको Link बोलते हैं। तो यहाँ पे कभी-कभी Ring का उपयोग किया जाता है। और Swivel जो क्या होता है ना, ये भी एक प्रकार का यही सेम ही इक्विपमेंट होता है। ये क्या होता है, पूरा घूमने वाला होता है, ठीक है, ये चारों तरफ घूम सकता है, जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं।
अब हम बात करेंगे प्लेट क्लैंप लिफ्टर के बारे में।
तो प्लेट क्लैंप क्या होता है कि जब भी हमको किसी प्लेट को लिफ्टिंग करना होता है, हाइट पे अगर हमको ले जाने का है, तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे प्लेट क्लैंप का ही उपयोग करते हैं। और इसके द्वारा हम क्या करते हैं, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हम अपने डी साइकिल या बो साइकिल का उपयोग करके दोनों साइड से इसमें सीलिंग बांध के हम अपने मटेरियल को उठाने हेतु प्लेट क्लैंप का उपयोग करते हैं। इसमें क्या होता है, एक सेफ यह तरीका है किसी प्लेट को उठाने हेतु। अन्यथा अगर हम यहाँ पे डायरेक्ट अगर किसी चीज़ को यूज करते हैं, जैसे कि आपका वेब सीलिंग हुआ, वायर सीलिंग हुआ, तो उसको डैमेज करने के चांसेज होंगे और वहाँ पे हाई रिस्क होगा इसको फॉलिंग होने के। तो इसलिए प्लेट क्लैंप का उपयोग करके इसको ईजिली हम शिफ्ट करते हैं। ये इसमें भी दो प्रकार के आता है, एक हॉरिजॉन्टल लिफ्टिंग हेतु और एक वर्टिकल लिफ्टिंग हेतु, जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं, ठीक है।
अब हम बात करेंगे बीम क्लैंप लिफ्टर के बारे में। तो जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं, यह एक बीम क्लैंप लिफ्टर है। इसका उपयोग किसी मटेरियल को उठाने हेतु यूज किया जाता है। तो इसका उपयोग हम वहाँ पे करते हैं जहाँ पे हमारे लिए कोई लिफ्टिंग पॉइंट नहीं होता है, जिसमें कि हम अपना Chain_pulley_block या फिर हमारा जो भी lifting equipments है का प्रयोग करके हम मटेरियल को उठा सकें। अर्थात कि ये भी कह सकते हैं वहाँ पे कोई पॉइंट Pad_eye नहीं होता है या फिर कोई ऐसा प्लेस नहीं होता है जहाँ पे कि हम किसी मेटल को उठा सकें, तो वहाँ पे इसका उपयोग किया जाता है। इसको बीम में फंसाया जाता है और then after इसमें Chain_pulley_block को लगा के हम अपने मटेरियल को उठाते हैं।
नेक्स्ट अब बात करते हैं Eye_bolt के बारे में। तो जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं, यह एक प्रकार का Eye_bolt है। इसमें क्या होता है कि इसको टाइट कर दिया जाता है किसी मटेरियल में फंसा के, जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं। इमेज में देखेंगे आपको आसानी से समझ में आएगा। तो ये आई टाइप का होता है, ठीक है, ओके, यानी आई यानी कि आँख का। तो यहाँ से इसमें फंसा दिया, then after इसमें हम क्या करते हैं, मटेरियल को अपना यहाँ से बांध के उठा सकते हैं। इसमें भी दो प्रकार का आता है, एक होता है कि जो डायरेक्ट आपके मटेरियल में ही रह जाएगा और दूसरा होता है इस पर से उस पर तक रहेगा। Then after वहाँ पे बोल्ट का उपयोग किया जाता है और then after उसमें भी एक कीड़ा पिन डाल के इसको लॉक किया जाता है। तो इस प्रकार से भी लिफ्टिंग किया जाता है, ओके।
अब हम बात करते हैं Eye to Eye turnbuckle के बारे में, और इसी में देखेंगे साथ ही साथ J to J turnbuckle. तो इसको Eye to Eye turnbuckle बोला जाता है और इसको J to J turnbuckle बोला जाता है। देखिए ये दोनों का फंक्शन एक ही होता है और इन ये आई टाइप का होता है इसलिए इसको आई बोलते हैं, जबकि ये क्या होता है जे टाइप का है, जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं जे डिजाइन का है,
तो इसको जे टर्न बकल बोला जाता है। इन दोनों का उपयोग क्या होता है कि किसी मान लीजिए अगर कोई मटेरियल है, अगर लिफ्टिंग हुआ है, अगर हमको उसको एडजस्ट करने का, इवन टाइट करने का, जैसे मान लीजिए यहाँ पे देखिए इमेज में ये एक वायर रोप सीलिंग है, दोनों साइड से बंधा हुआ है, अगर बीच में हमको इसको एडजस्ट करने का है, टाइट करने का है या फिर लूज करने का है, तो यहाँ से हम कर सकते हैं, ठीक है। तो इसका उपयोग इसके लिए किया जाता है, किसी मटेरियल को एडजस्ट करने के लिए।
तो दोस्तों ये कुछ Lifting_Gears थे या फिर इनको Lifting_Components भी बोला जाता है, जो कि किसी मटेरियल को उठाने हेतु यूज किया जाता है, ठीक है। इस प्रोसेस को रिगिंग भी बोला जाता है। जैसे कि क्या होता है ना, जो हमारा इक्विपमेंट है, जो लिफ्टिंग इक्विपमेंट होता है और जो हमारा मटेरियल होता है, तो इन दोनों के बीच में हम जितने भी Lifting_Equipments का यूज करते हैं, इन पूरा प्रोसेस को यहाँ से लेके यहाँ तक, जैसा कि आप इमेज में देखिए एरो के साथ और ये हमारे, अ, कवर के साथ, ये क्या होता है, इस पूरा प्रोसेस को रिगिंग बोला जाता है, ठीक है।
यानी कि जो क्रेन का हुक होता है वहाँ से लेके जो भी हमारा मटेरियल है वहाँ तक, ठीक है, इसके बीच के दूरी को, मतलब इसमें जो भी हम इक्विपमेंट का यूज करते हैं, इस प्रोसेस को पूरा रिगिंग बोलते हैं। ओके, क्लियर। तो दोस्तों इस प्रकार से हमारा आज का टॉपिक यहाँ पे समाप्त हुआ। मैं आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपके लिए यूजफुल था। तो कैसा रहा यह वीडियो कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं, और साथ ही अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो कृपया इसे Subscribe करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो। तो दोस्तों मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।